नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे हरियाणा सरकार की उस बड़ी योजना के बारे में जिससे हरियाणा के अंदर कोई भी युवा जो है बेरोजगार नहीं बचेगा। इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने आदेश भी जारी कर दिए। तो ये योजना क्या है, कब से ये लागू हो रही है, क्या इसका प्रोसेस है, इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल आपको देने जा रहा हूँ। चाहे आप प्लस टू पास हो, चाहे आप ग्रेजुएट हो, चाहे पोस्ट ग्रेजुएट हो, किसी भी स्ट्रीम से आपने ये चीज़ें की हो, सिंपल BA की हो, BCom की हो, BSc की हो, MSc की हो, BTech की हो, MTech की हो, BEd, JBT, सब के लिए एक मैं जॉइंट बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ हरियाणा के सभी युवाओं के लिए। तो दोस्तों, योजना क्या है, कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसमें क्या आपको मानदेय, भत्ता या सैलरी मिलने वाली है, इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। पूरी डिटेल के लिए आपको वीडियो अंत तक देखनी होगी। उससे पहले दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए आए हैं, चैनल को पहली बार विजिट करें या फिर वीडियो देखते हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा लें जिससे आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों मैं बता दूं, हमने अपने चैनल पर HSSC की आगामी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए प्रीवियस ईयर जो या प्रीवियस पेपर है, क्वेश्चन पेपर की उनकी सीरीज चला रखी है, जिसकी मैं छः वीडियो डाल चुका हूँ, छः क्वेश्चन पेपर आपको अवेलेबल करा चुका हूँ। कंप्लीट सॉल्यूशन इस पर हमारी टीम कराती है। आज भी आपको वहां पर ट्रेसर की पोस्ट के लिए एक क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन मिल जाएगा। अब बात करते हैं हरियाणा सरकार ने क्या योजना शुरू की है। देखिए, हरियाणा सरकार ने जो योजना शुरू की है वो कल जो रोहतक के अंदर महारोजगार मेले का आयोजन हरियाणा सरकार ने किया, वहां पर मनोहर लाल खट्टर जी ने इसका इसकी घोषणा की है और इसका एक तरीके से उद्घाटन किया। देखिए, योजना तो एक नवंबर दो हज़ार सोलह से चली आ रही है। हरियाणा दिवस के अवसर पर मनोहर सरकार ने इसको लागू किया था, लेकिन उस टाइम पर ये योजना जो सीमित थी, सिर्फ पोस्ट ग्रेजुएट युवाओं को इसका लाभ मिलता था। लेकिन डेढ़ दो साल के बाद इसका लाभ ग्रेजुएट युवाओं को भी मिलने लगा। लेकिन इस स्कीम का बहुत ही कम युवाओं को पता है, कम भी नहीं कह सकते। लेकिन अब ये जो योजना है ये प्लस टू तक जो है हरियाणा सरकार ने जारी कर दी है। देखिए, सबसे पहले मैं बता दूँ कि कौन-कौन इसके लिए योग्य है। जिसने बारहवीं पास की हो, जिसने ग्रेजुएट किसी भी स्ट्रीम से सिंपल BA की हो या BA विद मैथ हो, या फिर आपने BCom की हो, BBA की हो, या फिर आपने BTech की हो, BSc की हो, MTech, MSc, ठीक है, BEd, JBT, सब इसके लिए एलिजिबल हैं। अब पूरा प्रोसेस क्या है उससे पहले मैं आपको एक बार जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने बताया है या कहा है वो मैं आपको बता दूं। बारहवीं पास भी सक्षम में होंगे शामिल, परिवार का बनेगा पहचान पत्र। देखिए, पैंतीस वर्ष के जो युवक युवतियों का डाटा हरियाणा सरकार तैयार करेगी। सीएम ने बताया कि प्रदेश के बारह जिले ऐसे हैं जिनमें स्नातक और स्नातकोत्तर डिग्री धारक सभी नौजवानों को या तो रोजगार मिल गया है या फिर उन्हें सरकार की योजना के तहत प्रीनियोजित कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि शेष बचे दस जिलों में भी स्नातक एवं स्नातकोत्तर डिग्री धारकों को खाली रहने नहीं दिया जाएगा। बारहवीं पास युवाओं को सरकार सक्षम योजना में शामिल करने की योजना पर गंभीरता से विचार विमर्श कर रही है। प्रदेश के जिस भी युवा ने बारहवीं पास कर ली है या वह अठारह वर्ष का हो चुका है, ऐसे सभी युवाओं की पहचान करने के लिए सरकार ने योजना तैयार कर ली है। इसके तहत पैंतीस वर्ष तक के युवक युवतियों का डाटा तैयार किया जाएगा, जिसके आधार पर देखा जाएगा कि कौन कौन से युवा पुश्तैनी कार्यों, स्वरोजगार, खेतीबाड़ी जैसे धंधों में लगे हुए या फिर उन्हें सरकारी नौकरी मिल गई चुकी है। इस आंकड़े के आधार पर यह पता लगाया जाएगा कि ऐसी कितनी संख्या जिन्हें पैंतीस साल की उम्र होने पर भी रोजगार प्राप्त नहीं हुआ। ऐसे सभी युवक युवतियों का जो है ग्रुप कौशल विकास के माध्यम से दूर किया जाएगा, उन्हें रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाए जाएंगे। अगले शैक्षणिक सत्र तक सरकार को पता लग जाएगा कि पैंतीस वर्ष तक तक के बेरोजगारों की कितनी संख्या है। तो दोस्तों अब आपको इस योजना में भाग कैसे लेना, रजिस्ट्रेशन कैसे करना। दोस्तों एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज रोजगार कार्यालय H R E X dot O R G dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप अपना वहां पर रजिस्ट्रेशन कीजिए। उसके बाद जो युवा वहां पर रजिस्ट्रेशन कर लेता है, फिर सक्षम युवा के पोर्टल पर जाकर आप वहां पर अपना रजिस्ट्रेशन कीजिए, एक पूरी फाइल बनाइए और अपना आपका जो नज़दीकी रोजगार कार्यालय है वहां पर आप अपनी फाइल को सबमिट करा दीजिए। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो हरियाणा सरकार आपको तीन हज़ार रुपये मासिक घर बैठे बेरोजगारी भत्ता देगी। लेकिन ऐसा अब पिछले कुछ समय से ऐसा हो रहा है, अभी जो भी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करा रहा है हरियाणा सरकार सभी को रोजगार दे रही है, तो आपको नौ हज़ार रुपये महीना मिलेगा। अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आपको पिछहत्तर सौ रुपये महीना मिलेगा। और अब हरियाणा सरकार बारहवीं पास युवाओं को भी इसमें जोड़ रही है, तो हो सकता है आपको हरियाणा सरकार छः हज़ार रुपये से शुरुआत कर सकती है। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी और हरियाणा सरकार की बहुत बड़ी ये योजना है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर समझ नहीं आया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। फिर एक मैं पूरी फुल प्रोसेस के साथ ये वीडियो बनाऊंगा कि पहले कहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना, जिसमें मैं आपको वेबसाइट भी बताऊंगा, बाद में कहाँ करना है, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट बनवाने हैं, फुल डिटेल से मैं आपको उस वीडियो में बता दूंगा। तब तक के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ, जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। धन्यवाद।